हलो गाई स्वागत है और इक नीए ब्लोग में आप लोग कैसे हैं आयोफ सब अच्छे ही होंगे तो गाई अभी मैं हूँ इस वक्त माहिम टेसन पर देख सकते हैं यह हैं माहिम टेसन और मैं आपको दिखाने वाला हूँ आज धारवी जो की दो किलो मिटर में बसी ये बस्त लगभग 16 लाख या 17 लाख यहां पर लोग रहते हैं देख सकते हैं पीछे का वी और बहुत ही कचड़ा पट्टी वाला यह एरिया है और बहुत ही जादा यहां पर गंदगी रहती है तो आज को मैं तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ यहां का वियू बहुत ही अंधेरा रहता है मतलब पूरा अंधेरा अंधेरा दिखता है तो देख सकते हैं यह है धारवी धारवी का यह बहुत ही लोग यहां पर रहते होंगे और बहुत तादाद में लोग यहां पर रहते हैं तो चलके आज हम आपको दिखाते हैं यहां का वियू बहुत ही लोग यहां पे रहते हैं और यह धारवी जो इस्टेसन से रोड जाता है माहिम टेसन से यह यहां का विउ है कि तो गाइश जैसा की देख सकते है धारवी की ये गलिया बहुत ही पतली गलिया है तो गाइस मुंबाई के बीचो बीच बस्ती धारवी जो कि 1000-70,000,000 की आबादी में माना जाना यह सहर है जो कि इतनी बड़ी यहां पे आबादी रहती है लिकिन यहाँ इस जो ये जोपडपटी है धारवी का सरकार ने मतलब एक फैसला लिया है कि इस जोपडपटी को हटा के मतलब टामर बना के इन लोग को दिया जा लेकिन ये काम कब होगा कि तो गौर्मेंट ने ये फैसला लिया है कि आने वाले समय में हो सकता है धारवी को जो पर पटी जो हटा के यहां पर बिल्डिंग की फैसलिटी दी जाएगी लेकिन पता नहीं होगा कि नहीं होगा सुनने में तो यह आया है लेकिन बहुत ही समस्या में यहां पे लोग रहते हैं क्यूंकि इतनी पतली-पतली यहां की गलियां है अगर जो दूसरा आदमी जाय तो इसमें जा नहीं पाएगा सिंगाल यह आदमी जाएगा और यह जो धूख देख रही है धूख आपको उस गली में देखने को मिलेगा ही नई धारवी के गलियों में तो आज मैं आपको चल के दिखाता हूँ धारवी की गलिया जो है कैसे लोग कितने छोटे-छोटे से रूम में रहते हैं और बहुत समस्या रहता है उन लोग को बातरूम के लिए इधर उदर भागना पड़ता है नहाने के लिए इधर दर भागना पड़ता है बहुत समस्या से लोग धारवी के इस बस्ती में रहते हैं लेकिन बहुत बड़ी आबादी है माना जाए तो इंडिया की सबसे बड़ी बस्ती मुंबई के धारवी में रहती है इंडिया की सबसे बड़ी बस्ती है इतने में एक देश आ जाएगा देख सकते हैं मैं आपको चलके दिखाता हूं धारवी की गलिया जिसमें लोग बहुत ही समस्या में रहते हैं और यहां पर बहुत जादा गंदगी रहती है जोपड़ पटी रहती है तो इधर उधर कचड़ा कुबार रहता है बहुत जादा ही रहती है तो आज हम चलके आपको दिखाते हैं धारवी की गलियों में लोग कैसे अपनी जिन्दगी को जीते हैं और कैसे रहते हैं तो हमारे साथ बने रहेगा वीडियो में वीडियो अच्छा लगए या तो लाइक कर देगा चैनल को सब्सक्राइब पर देगा यह अधने समस्या से लोग रहते हैं तो बने रहेगा वीडियो में वीडियो अच्छा लगएगा तो लाइक कर दिये चैनल को सब्सक्राइब करदी तो गाई जैसा की देख सकते हैं हम आगे हैं धारवी की गलियों में आपको हम दिखाती हैं धारवी का भी और यहां पर देख सकते हैं सूरज का जो रोसनी है हलका हलका आपको देखने को मिलेगा और देख सकते हैं ऐसे ही लोग धारवी में रहते हैं सीड़ी देख सकते हैं यहां का रास्ते पर ही सीड़ी ल लाटे हैं साक्सब्जी दाल चावल जो भी चाहिए इनको इसी गली में जाता है I haveHmm कि यहां पहर रहता है इस लिए फेमस है लुआ यहां पर आपको कहीं कहीं ऐसा लगेगा कि दिन ही नहीं रात हो चुकी है और कहीं कहीं लगेगा कि यार दिन है क्योंकि यहां पर थोड़ा बहुत कहीं कहीं से उजाला आ जाता है अभी आपको सामने दिखा रहा हूं आपको यहां पर लगेगा ही नहीं कि दिन है ऐसा लगेगा आपक सकते हैं यहां पे कितना अंधेरा है बाकी आगे आगे आपको और विए दिखाता हूं यहां देख सकते हैं कचड़ा पटी कितना रहता है गटर बह रहा रहा अगा गंदगी तो बहुत रहती है और रागे का व्यों दिखिए Salvador आपको दिखेगा और सीड़ी जो रहती है इनका सीड़ी रोड पे ही रहता है एक तो पतला सा रोड रहता है उसी में सीड़ी भी रहता है तो आगे आपको व्यू दिखाता हूँ बने रहीगा वीडियो तो वाइस मैंने आपको धारवी का व्यू दिखाया देख सकते हैं धारवी में लोग कैसे रहते हैं छोटी-छोटी सी गलिया है पतली-पतली सी जिसमें सूर का भी रोसनी नहीं जाता होगा इतना ज्यादा दिक्कत रहता है और गंदगी तो ना पूछो यार इधर उधर बायू मिलेगा ना सुधा ऑक्सीजन ना कभी धुक का रोसनी देखने को मिलेगा तो क्या ही यह इसी जिन्दगी जीनेगा मुदलब छोटा-छोटा सा कमरा रहता है पांच बाइपांच का ही रहता होगा बहुत छोटा कमरा रहता है उसी में लोग अपनी जीवन को जीते ह समस्या का सामना करना पड़ता गंदगी तो इतना रहता है वहां पे धारवी में कि पूछो ही मत कहीं इधर गट्रक खुला रहेगा तो यह था धारवी जो यह था धारवी तो आपको दिखाना था बोलते हैं धारवी कभी विल्दिंग बनेगी कौन से समय में बनेगी यह तो उपर वाला ही जाने, आज बनेगी कि दस सालबाद बनेगा कि बनेगा ही नहीं कि एक हफवा है कि धारवी को हटा के एक स्मार्ट सिटी बनाया जाएगा, टावर बनाया जागी, लग यहां पे टावर बनाएंगे बिल्डिंग का, कि जो धारवी में मतलब यह जोपड़ जायने में चमर्ण गक्ता प्ट्टी है इसको हटा के बिल्डिंग बनाया जाएगा, ऊपर से धारवी है, जो कि आपको दिख रहा वगा, नहीं दिख रहा होगा कैमरे में कि इतना अच्छ लिख बन सामने का, गाओ यूपी भीहाद जरकंड जो गाओं की लोग है धारवी की गलियों में तो नहीं रह सकते हैं, कमारे के निसमत में आएं रूम लेकर रहे हैं, तो साइद रह सकते हैं, लिकिम किसी फैमिली को रहना हो धारवी में, भाई नहीं रह पाएगा, क्यों यह घुटन सी होती है ही बोल सकते हैं उनको तो अच्छा ही लगेगा सबको अपना घर प्यारा लगता है तो आयो बीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दिये चैनल को सब्सक्राइब कर दिया मिलते हैं फिर नीव व्लोग में तब तक के लिए बाई